हमारे सभी दर्शकों को साधर प्रणाम जैशिक क्रश्णु आज का हमारा विशय है करक राशी वाले जातक किस राशी से विवहा करें तो शूब इस्तति रहती है और किस राशी से विवहा करें तो अशूब इस्तति रहती है तो हमारा राशी से सीथा संबंद है चंद्र राशी से आप अपनी लगन कुंडली खोलें और देखें यदि आपकी कुंडली में चंद्रमा च का अक्षर लिखा हुआ होगा और यदि उस खंड में उस भाव में चार का अंग लिखा हुआ है तो आपकी करक राशी होगी इसी के आधार पर हम गुण मिलान देखते हैं और राशियों की इस्तती देखते हैं यदि अच्छी इस्तती है तो विवाह करते हैं यदि बुरी इस्तती है और विवाह कर लिया तो फिर समस्या रहती है तो करक राशी वाले किस राशी से विवा करेंगे तो अच्छी इस्तती रहेगी आज आप जान सकते हैं और किस राशी से अशुब इस्तती रहेगी वह भी जान सकेंगे पूरा वीडियो देखें और एक महतवपूर्ण जानकारी लेवे सबसे पहले तो आप राशियों के बारे में जाने कि राशियां कितनी है और उनके स्वामी कौन-कौन से ग्रह होते हैं हालांकि यह जानकारी प्रतेक वीडियों में देता हूँ लेकिन देना आवशक भी है क्योंकि बहुत से लोग इसे पहली बार देख रहे हैं तो जो दर्शक पहली बार देख रहे हैं वे इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें नीचे लाल बटन है सब्सक्राइब का उसे दबाएं इस चैनल के सदस्य बनेंगे तो आने वाले समय में जो भी जानकरी मैं यहां पर भेजूंगा आप तक समय पर पहुँच पाईगी और यदि यह वीडियो आपको पसंद आये तो इसे शेयर भी अवश्य कीजिएगा तो राशिया कुल होती है बारह आप सभी जानते हैं और इसमें साथ प्लेनेट जो होते हैं महतुपूर योगदान रखते हैं वे ही स्वामी होते हैं इन बारह राशियों के तो मंगल जो है वह मेश और वरश्चिक राशी का स्वामी है नोट कर ले मैं शुक्र जो है वह वरशब और तुला राशी का स्वामी है बुद्ध ग्रहा मिथुन और कन्या राशी का स्वामी है करक राशी का स्वामी चंद्रमा है आज बात हो रही है करक राशी की उसका स्वामी चंद्रमा है सिय राशी का स्वामी सुर्य है इसके बाद धनू और मीन राशी का स्वामी गुरू है मकर और कुम राशी का स्वामी शनी होता है अब आपने यह बात तो समझ ली कि किस राशी का स्वामी कौन सा ग्रह है अब दूसरी इस्थति आप यह समझें कि जो सात ग्रह हैं वे आपस में मित्र हैं या शत्रु हैं इसे भी समझ लेगे ताकि अगली इस्थति आप समझ पाएंगे तो इसमें आज बात हो रही है करकराशी की तो करकराशी का स्वामी चंद्रमा है तो चंद्रमा के मित्र ग्रह कौन-कौन से है चंद्रमा का मित्र है सुर्य सबसे पहला मित्र सुर्य दूसरा मंगल तीसरा गुरु सुर्य मंगल गुरु तीनों चंद्रमा के मित्र हैं क्षत्रु कौन-कौन से ग्रहा है बुद्ध है शुक्र है और शनी ये तीन चंद्रमा के क्षत्रु है ये तीन ग्रहा चंद्रमा के क्षत्रु है अब एक-एक करके राशियों को समझते हैं करक राशी वाले सबसे पहले बात करें मेश राशी की यदि करक राशी वाले मेश राशी वाले लोगों से विवा करें तो कोई समस्या वाली बात नहीं होगी क्योंकि मेश राशी का स्वामी कौन सा ग्रहा है मंगल और करक राशी वाले यदि मेश राशी से विवाह करते हैं तो कोई समस्या नहीं रहेगी इसके अलावा मंगल की एक राशी और है व्रश्चिक उससे भी यदि करक राशी वाले विवाह करें तो कोई समस्या वाली इस्तती नहीं रहेगी इस बात को भी नोट कर ले मैं फिर आती है शुक्र की बारी तो शुक्र की राशी है व्रशब और तुला करक राशी वाले लोग जितने भी हैं व्रशब और तुला से विभा करते हैं तो वहां क्षत्रुता है शुब इस्तती नहीं रहती है इस बात को भी समझ लेए तीसरी इस्तती बुद्ध की मिथुन और कन्या राशी जिसका स्वामी बुद्ध ग्रह है तो चंद्रमा की बुद्ध से भी ख्षत्रुता है तो करक राशी वाले जितने भी लोग हैं यदि मिथुन और कन्या से विवा करते हैं तब भी समस्या रहती है राशी मेत्री नहीं होगी सीह राशी से विवा करें तो कोई समस्या वाली बात है ही नहीं करक के ठीक बाद सीह राशी आती है बहुत सी बार इसमें लोग भकुट दोश देख लेते हैं बहुत सी बार जोतिशी भी बता देते हैं लेकिन राशी मेत्री होने के कारण इसमें भकुट दोश नहीं लगेगा। चाहे करक राशी की लड़की हो, चाहे लड़का हो, चाहे सीन राशी की लड़की हो, लड़का हो, आपस में विवाह करते हैं करक और सीन राशी वाले, तो वहां पर भकुट दोश नहीं लगेगा, इसे दिर्द्वादश भकुट बोलते हैं, तो यह दोश नहीं लगेगा, यदि गुण कम है तब भी जुड़ जाएंगे गुण साथ गुण बकुट के जुड़ जाएंगे मिलान शुब हो जाएगा तो जहां राशी मित्रता है वहाँ पर आपको बकुट दोश नहीं देखना है इसके बारे में मैं पूरु में बता चुका हूँ जब भी आप कंप् होते हैं और इनके टोटल गुण 36 होते हैं और यदि कम गुण मिलते हैं 18 से कम गुण हो तो आप उसे छोड़ देते हैं लेकिन आप यह देखें कि ग्रह मेत्री यदि 5 में से 5 पूरी है तो वहाँ पर भकुट दोश नहीं लगेगा तो करक और सीराशी में मित्रता है अगली राशियां जो है वह है करक राशी ही माने मानली जी किसी व्यक्ति की करक राशी ही है और आपकी भी करक राशी है तो करक राशी वाले लोग करक राशी से विवा आराम से करें कोई समस्या नहीं और नाड़ी दोश भी यहाँ पर नहीं लगेगा चाहे एक नक्षत्र लड़के और लड़की दोनों का आशलेशा नक्षत्र है दोनों की करकराशी है तब भी यहां देखेंकि पहले चरन का चोते चरन के साथ दोष लगेगा लेकिन कहले चरण का दूसरे चरन और तीसरे चरण के साथ दोश नहीं लगेगा, तो पहले और चोथे का आपस में दोश लगता है, दूसरे और तीसरे का आपस में दोश लगता है, इसे पाद वेध दोश कहते हैं, इसके बारे में भी मैं जानकरी पूर में दे चुका हूँ, यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो अवश्य देखें और लाबानवित हो वें क्योंकि आपके लिए अच्छे-च्छे रिष्टे आ रहे हैं लेकिन आप गुण देखते ही छोड़ देते हैं आजकल सभी लोग कंप्यूटर से ही मिलान देख लेते हैं और स्वयम ही निर्दारन कर लेते हैं मिलान करना या नहीं करना ये सारी इस्ततियां राशी मित्रता पर निर्बर करती हैं तो राशी मित्रता है तो भकुट दोश जैसे दोश समाप्त हो जाते हैं अगली राशी है धनू और मीन दो राशियां ये दोनों गुरु की राशियां है तो गुरु से चंद्रमा की मित्रता है और करक से धनू तक गिने करक से कन्या तूला वरशिक धनू यहाँ पर शडास्टक भकुड़ दोश आता है साम्हानि तोर से बकटधोश लिखा हुआ होता है लेकिन करक और धनू में मितरता है इसलिए शड़ास्टक दोश नहीं लगेगा इस बात को भी आप द्यान में रखें मित्रता है तो दोश नहीं लगेगा तो धनू और मीने राशी से विवा करना भी अशुब नहीं रहेगा इस बात को समझ लेँ और शनी की राशियां है नेक्स्ट मकर और कुम्ब ये दोनों राशियां शनी की राशियां है चंद्रमा से मित्रता नहीं है शनी और चंद्रमा की मित्रता नहीं है इसलिए करक राशी वाले मकर कुमब से विवा करें तो यह इस्तती जदा शुब नहीं रहती है और करक से ज़ियदी आप गिनें करक सी कण्या, तुला, व्रशिक, धन, मकर और कुमब आठवी पड़ेगी कुमब राशी कुम राशी से शडास्टक दोष लगेगा मकर से नहीं लगेगा लेकिन क्योंकि मकर तो सातवी राशी है लेकिन कुम से करक राशी का शडास्टक भकुर दोष लगेगा वहाँ पर विवाँ करना अत्ति अशुब होगा बुरा योग है करक और कुम्प का और करक राशी वाले मकर राशी से भी विवाहा करते हैं तो भी राशी मित्रता नहीं रहेगी आप चाहें तो कंप्यूटर से गुण मिलान देखेंगे तो वहाँ पर घ्रह मेत्री 5 में से 0 आएगी या 5 में से 0.5 आएगी इस बात को आप समझ लेवें हाँ जैसे अब एक बात और समझ लेवें कि जैसे शुक्र से चंद्रमा की शत्रुता है बुद्ध से शत्रुता है शनी से शत्रुता है और मान लिजे मकर राशी है वैसे मिथुन और करक की तो शत्रुता है ही क्योंकि पकुड़ दोश भी लगेगा शत्रुता है राशी मेत्री नहीं है और नजदीक की राशिया है इसलिए दिरद्वादश पकुड़ दोश अवश्य लगेगा लेकिन यदि करक राशी वाले कन्या राशी से विवा करते हैं कहीं गुण 18 से अधिक मिलते हैं या मकर से क करते हैं या दूला से करते हैं शत्रूराशी से भी करते हैं तो वहाँ यहां देखें कि कुंडली की स्थि अच्छी हो के कुंडली का सब्तमधा अच्छा हो उस में कोई पाफ-ग्रह ना हो जिससे आप विवाद कर रहे हैं उसकी कुंडली देंनी हैं इसके साथ ही आपको यह भी देखना पड़ेगा कि सपतम का कारक शुब इसतती में हो सपतम का स्वामी भी शुब इसतती में हो और दशाय भी अच्छी हो तो सारी मिलान वाली इसततियां अच्छी हो जाएगी चाहे गुण 19 हो बीस हो इकीस हो तब भी शुब इस्ततियां रहेगी लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताए कि कुम राशी से करकराशी का शड़ास्टक दोश हैं मितुन राशी से भी दोश लगेगा तो वहां पर सावधानी अवश्य रखें तो आज आपने समझा कि करकराशी वाले किन राशीयों से विवा रिखा करते हैं तो अशुब इस्तति रहती हैंकि कौन सी राशिय करकराशी वालों के लिए शुब रहेगी उन से विवा करना ठीक रहेगा अच्छा रहेगा और आगे भी मैं आपको अणिय राशियों के बारे बतांगा तो आप बने रहें attempt इ जन्निवाद, जैशिक्रिष्णु